अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my plant world. Friends, winter season start हो रहा है और अगर आप चाहते हैं कि सर्दियों में और फिर स्प्रिंग में आपका गार्डन रंग बिरंगे फूलों से भर जाए तो अभी ये बेस्ट टाइम है सर्दियों के फूलों को बीजों से ग्रो करने का। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ winter flower seeds जो हैं वो ग्रो करना बताऊंगी और अगर आप अभी इनको ग्रो करेंगे तो एक से डेढ़ माह में आपके पास इनकी सीडलिंग्स तैयार होंगी। फ्रेंड्स, इन seeds को ग्रो करने के लिए मैं ये टेराकोटा का चार इंच का पॉट ले रही हूँ और इसके लिए बहुत ज़्यादा गहरे पॉट की ज़रूरत नहीं होती, आप seeds को किसी भी शैलो पॉट में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और इसके लिए ये जो मैं सीड स्टार्टिंग mix ले रही हूँ ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया है, ग्रो ऑर्गेनिक वालों का ये potting soil है और पिछले साल भी मैंने इसमें कुछ seeds ग्रो किए थे, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट रहा था। और इनका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी अगर आप ऑनलाइन इस potting mix को परचेज़ करना चाहें तो। और अगर नहीं तो इसके अलावा आप ख़ुद भी घर पर मुख्तलिफ potting mix जो है वो तैयार कर सकते हैं। आ, कुछ की डिटेल्स जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी potting mix बनाने की, उस तरह से भी आप potting mix तैयार कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, ये कुछ टैग्स हैं जो कि मैं मैंने तैयार कर लिए हैं उन सब seeds के जो कि मैंने अभी ग्रो करने हैं। और फ्रेंड्स, अब मैं इस पॉट को सॉइल से फिल करके तो फिर आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, ये देखें, ये मैंने पॉट को सॉइल से फिल कर लिया है और सॉइल से फिल करने के बाद इसको मैंने नाइन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया है क्योंकि मुझे इस पॉट में नौ तरह के बीज लगाने हैं और हर पार्ट में मैंने जो सा बीज लगाना है उसका टैग भी मैंने लगा दिया है। तो फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं, स्टार्ट करते हैं हम बीज अपने लगाना। तो फ्रेंड्स, ये है सबसे पहला बीज जो मैं ग्रो करूँगी, ये है स्टैटिक या जिसे सी लेवेंडर भी कहा जाता है और बहुत ही खूबसूरत इसमें पर्पल, येलो, पिंक और वाइट के शेड्स के फूल आते हैं और इसको ड्राई flower के तौर पर भी यूज़ किया जाता है, कट flower के तौर पर भी यूज़ किया जाता है। और ये देखें, ये इसके seeds हैं। इसके seeds ब्राउन ब्लैक से कलर के होते हैं, ना बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं ना बहुत बड़े होते हैं। इजीली आप इसको हाथ से पकड़कर इस तरह से सॉइल पे स्प्रिंकल कर दें और बस फिर इसको हम सॉइल से कवर कर देंगे तो ये बहुत ही इजीली ग्रो हो जाते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ मैं लगाऊंगी फ्रेंड्स वो हैं वॉल flower के। वॉल flower जो है ये भी दो तीन कलर्स में आता है, रेड के, पिंक के शेड में, ऑरेंज में और वाइट में, येलो में। बहुत ही खूबसूरत लगता है। ये भी बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट है और अगर आपका आपके यहाँ मौसम थोड़ा ठंडा रहता है तो ये सारा साल रहता है प्लांट। उसके बाद जो नेक्स्ट seeds मैं इसमें ग्रो कर रही हूँ फ्रेंड्स वो हैं कॉर्नफ्लावर के।
कॉर्नफ्लावर जो हैं ये इस तरह से इसके seeds होते हैं और इसमें भी पिंक, वाइट और पर्पलिश ब्लू कलर के फ्लावर्स आते हैं। बहुत ही अच्छे लगते हैं और flower बेड्स में इनको अगर ग्रो किया जाए तो बहुत ही खूबसूरत लगता है। लेकिन मैं, मेरे पास क्योंकि इतनी स्पेस नहीं है तो मैं इन्हें गमलों में ही लगाऊंगी, इसलिए मैं इसकी सीडलिंग तैयार कर रही हूँ। लेकिन अगर आपने flower बेड्स में लगाना है तो डायरेक्ट इनके seeds वहाँ पे ग्रो करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो seeds मैं ग्रो कर रही हूँ फ्रेंड्स वो हैं ये पॉपी के seeds. पॉपी भी अब बहुत ही खूबसूरत रंगों में आने लगा है। पहले बस इसका रेड ऑरेंज बेसिक सा कलर होता था, अब ये पिंक के शेड्स में, ऑरेंज के, पीच के और वाइट के डिफरेंट डिफरेंट शेड्स में आता है। और मैं इसको भी इस पॉट में ग्रो कर रही हूँ। इसके seeds जो हैं वो बहुत बारीक होते हैं, आप इसको potting mix के साथ मिक्स करके भी ग्रो कर सकते हैं और flower बेड्स में इनको डायरेक्ट भी लगा सकते हैं। लेकिन मैंने क्योंकि पॉट में ग्रो करना है इसलिए मैं इसकी सीडलिंग तैयार कर रही हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स जो नेक्स्ट seeds हम ग्रो करेंगे ये हैं गॉट ब्रीड के। ये फ्रेंड्स मैंने, मैं फ़र्स्ट टाइम seeds लगा रही हूँ। इसके फ्लावर्स मैंने पहले कभी नहीं देखे थे और ना ही मैंने इसके seeds कभी परचेज़ किए हैं। ये मेरी एक गार्डनर फ्रेंड हैं, उन्होंने कुछ seeds मुझे इनके दिए थे। बहुत सारे seeds जो इसमें से मैं अभी लगा रही हूँ वो मेरी उस गार्डनर फ्रेंड ने ही दिए हैं। वो एक्चुअली seeds सेल भी करती हैं। अगर आप लोगों में से किसी को चाहिए हो तो मुझे कमेंट में बताइएगा, फिर मैं आपको उनका लिंक दे दूँगी। और ये उन्होंने ही मुझे seeds दिए हैं और मैं इनको फ़र्स्ट टाइम ग्रो कर रही हूँ। देखते हैं अब कैसा इसका रिज़ल्ट रहता है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट जो हम seeds लगा रहे हैं वो हैं लार्कस्पर के। लार्कस्पर और डेल्फीनियम में लोग आमतौर पर कंफ्यूज होते हैं और उसको सेम प्लांट समझते हैं, हालांकि ये सेम नहीं है। लार्कस्पर के फ्लावर्स जो होते हैं वो डेल्फीनियम के फ्लावर्स से मिलते जुलते तो होते हैं लेकिन साइज़ में काफ़ी छोटे होते हैं और इनके जो लीव्स होते हैं वो भी डिफरेंट होते हैं, जबकि डेल्फीनियम के लीव्स जो हैं वो साइज़ में काफ़ी बड़े होते हैं। इनके seeds जो हैं वो तकरीबन मिलते जुलते होते हैं। ये देखें इस तरह से इसके मीडियम साइज़ के seeds होते हैं। इनको भी हम डायरेक्ट भी जहाँ हम फ्लावरिंग बेड में लगाना चाहते हैं वहाँ भी स्प्रिंकल कर सकते हैं और अगर पॉट में लगाना चाहते हैं तो इस तरह से जैसे मैं इसकी सीडलिंग तैयार करती हूँ वो सीडलिंग तैयार कर लें आप भी। इसके बाद नेक्स्ट फ्रेंड जो हम seeds लगा रहे हैं वो है हेलीक्राइसम या जिसे पेपर flower भी कहा जाता है। फ्रेंड्स ये बहुत ही खूबसूरत फूल होते हैं, बहुत लॉन्ग लास्टिंग हैं। इनको ड्राई करके आप ड्राई flower अरेंजमेंट के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं। ये मेरे घर के seeds हैं। लास्ट ईयर मैंने ये फ्लावर्स ग्रो किए थे और उसमें से मैंने ये इनके फ्लावर्स ही कलेक्ट करके इस तरह से रख लिए थे और इसमें इसके ये थोड़े डार्क ब्राउन कलर के seeds होते हैं। हर फूल में से सीड नहीं निकलते, लेकिन ये देखें जैसे ये अभी आपको नज़र आ रहे हैं, ये तो इसके ऊपर ये जो है ये इसकी पेटल्स हैं, जबकि ये जो नीचे आपको नज़र आ रहे हैं ये इसके seeds हैं। तो इनको भी आप घर में आराम से कलेक्ट कर सकते हैं और नेक्स्ट ईयर जो है वो आप इनको लगा सकते हैं। आपको बार बार इनको परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं होती।
और बहुत इजीली ग्रो हो जाते हैं और बहुत खूबसूरत लगते हैं। इनकी आप सीडलिंग तैयार कर लें तो बेहतर है। इसके बाद जो नेक्स्ट seeds मैं लगा रही हूँ फ्रेंड्स, वो हैं ये स्वीट सुल्तान के। स्वीट सुल्तान के फ्लावर्स जो होते हैं, इन ये कॉर्नफ्लावर की तरह से ही होते हैं, उनकी तरह ही इनकी मिलती जुलती उनसे शक्ल होती है। और उसके अलावा जो इनके seeds होते हैं वो भी कॉर्नफ्लावर के seeds से काफ़ी मिलते जुलते हैं, लेकिन दोनों हैं डिफरेंट और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। इनको भी अगर flower बेड्स में लगाया जाए तो बहुत बहुत खूबसूरत लगते हैं, लेकिन आप इन्हें पॉट में भी ग्रो कर सकते हैं और मैं इनको पॉट में ही ग्रो करती हूँ। पिछले साल भी मैंने एक दो प्लांट्स इसके ग्रो किए थे और इस साल मैं इनके ज़्यादा प्लांट्स ग्रो करूँगी। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट जो प्लांट है वो है tri colour daisy. Friends tri colour daisy भी मेरी आ, वही गार्डनर फ्रेंड जिनसे जिन्होंने मुझे seeds गिफ्ट किए हैं, उन्होंने ही ये मुझे seeds गिफ्ट किए हैं। और ट्राई कलर डेज़ी भी मैं फ़र्स्ट टाइम लगा रही हूँ। बहुत ही खूबसूरत इसके फ्लावर्स हैं और देखें कितने प्यारे प्यारे इसमें कलर्स आते हैं। ट्राई कलर इसको इसलिए कहते हैं कि एक ही फूल में तीन डिफरेंट शेड्स होते हैं, तीन डिफरेंट कलर्स होते हैं और बहुत इजी है। एनुअल क्राइसेंथेमम की तरह इनको ग्रो किया जाता है और अगर एक दफ़ा आप अपने गार्डन में लगा लेंगे तो फिर ये हर दफ़ा आपके गार्डन में ख़ुद ब खुद से ग्रो हो जाते हैं। फ्रेंड्स इस तरह से ये सारे seeds हमने लगा लेने हैं और seeds को लगाने के बाद हमने इसको ऊपर से सॉइल से कवर कर लेना है। सॉइल से कवर करने के लिए मैंने जो जिस potting mix में इसको लगाया है वो उसी से मैं इसको हल्की हल्की इसकी लेयर जो है इसके ऊपर बिछा दूँगी। लेकिन अगर आप किसी और potting mix में seeds को ग्रो कर रहे हैं तो फिर आप इसके ऊपर cocopeat भी स्प्रेड कर सकते हैं। कोई भी लाइट मीडियम से इसको कवर करें ताकि सीड जो हैं वो लाइटली कवर हो जाएं। और कवर करने के बाद हमने इसको हल्का हल्का हाथ से प्रेस कर देना है ताकि बीज जो हैं वो सॉइल के कांटेक्ट में आ जाएं। और इसके बाद फिर हम इस पर स्प्रे वाटर से इसको शावर कर देंगे। और स्प्रे वाटर से शावर करने के बाद इसको हम किसी ऐसी जगह पे रखेंगे जहाँ पर इस पे डायरेक्ट धूप ना लगे। अगर तो आप लोगों के जहाँ भी आप रहते हैं उस इलाके का टेम्परेचर जो है वो दिन का 24 से कम है तो फिर आप इसे किसी ऐसी जगह पे रख सकते हैं जहाँ पर इसको कम से कम दो से तीन घंटे की सुबह की धूप मिले। लेकिन अगर आप किसी ऐसे इलाके में रह रहे हैं जहाँ पर अभी भी दिन का टेम्परेचर जो है वो थर्टी डिग्री तक रहता है, Celsius तक रहता है, तो फिर बेहतर है कि आप इसे किसी ऐसी जगह पर रखें जहाँ पर इसको रोशनी तो मिले लेकिन डायरेक्ट धूप ना मिले, तो फिर आपकी ये seeds बहुत अच्छे ग्रो करेंगे। कोशिश करनी है कि आपने सीड तब लगानी है जब टेम्परेचर जो है वो 20 से 25 डिग्री Celsius तक हो, तो फिर seeds अच्छे जर्मिनेट होंगे। होपफुली फ्रेंड आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.